हेलो एवरीवन, अभी हम लोग सॉल्व करेंगे sample question paper class 10 का। सब्जेक्ट है Social Science, इसका कोड 087 है। सेशन जो करेंट सेशन अभी चल रहा है 2023-24 का। इसके जो इंस्ट्रक्शंस हैं इसमें हम लोग समय नहीं गंवाएंगे, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। हम लोग अब सॉल्व करेंगे सेक्शन ए, जिसमें 20 एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है identify the correct option that describes the act given below. तो इसमें सही ऑप्शन को हमको आइडेंटिफाई करना है जो एक एक्ट के बारे में यहाँ पे दिए हुए हैं, तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है the act was passed by the imperial legislative council, कि ये जो एक्ट था उसको इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने पास किया था। सेकेंड है it gave power to the government to repress political activities. इसने गवर्नमेंट को पावर दिया हुआ था ताकि जो राजनीतिक गतिविधि थी, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ थी, उसको वो दबा सके। थर्ड है it empowered the government to detain political prisoners without trial. इसने गवर्नमेंट को एम्पावर किया था जिससे वो जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, राजनीतिक बंदी हैं, उनको बिना किसी ट्रायल के कैद कर सके। तो देखिए इसमें ऑप्शंस हैं, ए है रोलेट एक्ट, बी है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, सी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट और डी है इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट। ठीक है, तो जो चारों एक्ट हैं ना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो इसका जो आंसर है उसको तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ये चारों एक्ट क्या हैं, क्योंकि इनमें से कोई भी क्वेश्चन जो है ना आने वाले एग्जाम में आ सकता है। इसमें पहला एक्ट रोलेट एक्ट है। रोलेट एक्ट ने ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट को पावर दिया हुआ था कि बिना किसी ट्रायल के किसी को भी वो अरेस्ट कर लें। इस एक्ट का जो उद्देश्य था, जो उस समय नेशनलिस्ट अपसर्ज माने जो राष्ट्रवादी विचारधारा देश में पनप रहा था उस पर काबू पाना। महात्मा गांधी ने इस एक्ट के खिलाफ में लोगों को सत्याग्रह करने के लिए कहा था। दूसरा है vernacular press act. Vernacular press act जो है वो 1878 में पास हुआ था। इसका एम था कि जो भी वर्नाकुलर न्यूज़पेपर्स थे उसके जो रिपोर्ट्स थे और एडिटोरियल्स थे उनके ऊपर सेंसरशिप करना, उनके ऊपर कंट्रोल करना। अगर कोई भी न्यूज़पेपर जो शासन है, ब्रिटिश गवर्नमेंट है, उसके खिलाफ लिखता था तो उसको वार्न किया जाता था और नहीं मानने पे उसके खिलाफ अप्रोप्रिएट एक्शन लिया जाता था। थर्ड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। ये जो है ना अगस्त 1935 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा पास हुआ था। ये उस समय का सबसे लंबा एक्ट था। ये दो भागों में डिवाइडेड था। एक था the government of India act 1935 और दूसरा था the government of Burma act 1935। अब लास्ट देखिए इसमें इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट। ये जो एक्ट है 1859 में आया हुआ था।
इस एक्ट में जो प्लांटेशन वर्कर्स थे उनके मूवमेंट पे रोक लगाया गया था कि वो बिना किसी इजाज़त के टी गार्डन को छोड़कर नहीं जा सकते थे। ब्रिटिशर्स ने उनको कुछ जगह दिया हुआ था रहने के लिए और उनके मूवमेंट को उन्हीं जगहों के बीच में रिस्ट्रिक्टेड करके रखा गया था। तो देखिए, चारों एक्टों को समझने के बाद हम समझ चुके हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर है option A Rowlatt Act. Rowlatt Act के द्वारा जो ब्रिटिशर्स थे वो इंडियन अपराइजिंग जो हो रहा था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, उसको वो काबू करना चाहते थे। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, Which place in India has an artificial lake to conserve water that dates to eleven century? कि भारत के कौन से जगह में एक मैन मेड आर्टिफिशियल लेक है, झील है, जिसमें वाटर को कंजर्व किया जाता है, जो कि इलेवन सेंचुरी में बना हुआ है। ऑप्शन ए है दिल्ली, बी है भोपाल, सी है मुंबई और डी है कोल्हापुर। तो देखिए इसका आंसर है भोपाल। ये जो है ना मध्य प्रदेश का कैपिटल है और भोपाल में इलेवन सेंचुरी में बना हुआ एक आर्टिफिशियल लेक है। इससे जुड़ा हुआ हिस्ट्री को समझते हैं। इसको भोजताल या अपर लेक भी बोलते हैं। इसको राजा भोज, जो उस समय मालवा के रूलर थे, उन्होंने 1005 से 1055 के बीच में बनाया हुआ था। ये अपने आप में बहुत बड़ा लेक है अपने समय का और भारत का सबसे पुराना मैन मेड लेक है, तो इससे भी एमसीक्यू बनता है। ये जो लेक है ना वो भोपाल के बाहर में बसा हुआ है। धीरे धीरे जो सिटी है इसके चारों तरफ वो बढ़ा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भोपाल। इसके बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, Read the data given below and answer the question. Educational achievement of rural population of Uttar Pradesh. तो यहाँ पे एक डाटा दिया हुआ है एक टेबल के फॉर्म में, जिसमें जो एजुकेशनल अचीवमेंट है, जो ग्रामीण जनसंख्या है उत्तर प्रदेश में, उसको बताया गया है। इसमें कैटेगरी है, मेल है और फीमेल है, दो कैटेगरी हैं। Literacy rate for rural population, तो देखिए मेल में यहाँ पे 76% है, फीमेल में 54% है। Literacy rate for rural children in age group 10 to 14 years, male में 90% है, फीमेल में 87% है। उसके बाद लास्ट में देखिए दिया हुआ है कि percentage of rural children aged 10 to 14 attending school, इसमें मेल में 85% है और फीमेल में 82% है। अब इसमें क्वेश्चन देखिए, as per the data given above who has the least percentage of literacy rate in rural population. कि जो डाटा ऊपर में दिया हुआ है उसमें रूरल पॉपुलेशन में सबसे कम लिटरेसी रेट किसमें है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, सबसे कम लिटरेसी रेट यहाँ पे है 54%, जो कि रूरल पॉपुलेशन में फीमेल में है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए मेल है, ये तो नहीं होगा। ऑप्शन बी चिल्ड्रन है, ये भी नहीं होगा। सी मेल एंड फीमेल है, ये भी नहीं होगा। लेकिन इसका ऑप्शन डी देखिए फीमेल, जो कि यहाँ पे 54% है, यही इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। अब इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। Which of the following options represent potential measures that can be taken to mitigate the threats posed on the tiger population and biodiversity. तो यहाँ पे कौन-कौन से मेजर लिए जा सकते हैं, कौन-कौन से तरीके अपनाए जा सकते हैं जिससे हम टाइगर पॉपुलेशन और बायोडाइवर्सिटी को बचा सकें या उनके खतरों को कम कर सकें। इसमें फर्स्ट बोलता है banning hunting, giving legal protection to their habitats and restricting trade in wild life. बिल्कुल सही है, शिकार को रोककर और उनके जो आवास हैं, हैबिटेट्स हैं, उनको लीगल प्रोटेक्शन देकर और वाइल्ड लाइफ के जो ट्रेड हैं, व्यापार हैं, उसको रोककर हम जो टाइगर पॉपुलेशन है उसको बढ़ा सकते हैं और बायोडाइवर्सिटी को बचा सकते हैं। तो इसका फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेकेंड देखते हैं, prohibiting the visit of public into forest area. तो जो फॉरेस्ट एरिया में लोग जाते हैं उनके विजिट को रोकेंगे तो इससे क्या टाइगर पॉपुलेशन बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा, और ना ही बायोडाइवर्सिटी इससे बढ़ेगा, बल्कि लोग जाएंगे तो रेवेन्यू पैदा होगा जिससे हम उनके प्रोटेक्शन में और बायोडाइवर्सिटी को बढ़ाने में और पैसा खर्चा कर सकते हैं। तो इसका सेकंड ऑप्शन तो इस क्वेश्चन के लिए इनकरेक्ट हो जाएगा। थर्ड देखिए, establishing wildlife sanctuaries and national parks. बिल्कुल सही है, जितने ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होंगे, नेशनल पार्क्स होंगे, उतना ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी और टाइगर पॉपुलेशन बढ़ेगा। इसका थर्ड भी एकदम करेक्ट है। फोर्थ देखिए, converting forest into reserve and protected forest, कि जो फॉरेस्ट हैं उनको अगर हम रिजर्व और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में कन्वर्ट कर दें तो इससे भी टाइगर पॉपुलेशन और बायोडाइवर्सिटी बढ़ेगा। तो इसका ऑप्शन 4 भी करेक्ट है। अब इसमें देखते हैं ऑप्शन में, ऑप्शन ए बोलता है कि स्टेटमेंट 1 एंड 2 आर करेक्ट, तो ये तो बिल्कुल गलत होगा इस क्वेश्चन के लिए क्योंकि तीन स्टेटमेंट करेक्ट हैं। बी है statement 2, third and fourth are correct, तो देखिए इसमें 2 को भी शामिल किया हुआ है, इसके कारण ये भी इनकरेक्ट होगा। सी देखिए स्टेटमेंट 2 इज करेक्ट, तो ये भी इस क्वेश्चन के आंसर के लिए इनकरेक्ट होगा। और डी देखिए statement 1, third and fourth are correct, बिल्कुल यही है, इन्हीं स्टेटमेंट में बायोडाइवर्सिटी बढ़ाने वाला बात को लिखा गया है, इसीलिए इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। इसके बाद देखिए इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ नंबर है, when many countries of Europe came together to form the European Union.
Blank was chosen as its headquarters. जब बहुत सारे देश जो यूरोप के थे वो आपस में मिले और उन्होंने यूरोपियन यूनियन को फॉर्म किया, तो उन्होंने उसके हेडक्वार्टर के लिए किस सिटी को चुना? तो देखिए उन्होंने उसके हेडक्वार्टर के लिए ब्रुसेल्स को चुना। इसका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा ब्रुसेल्स। बाकी पेरिस, लंदन और ज्यूरिक ये जो है ना इसका आंसर नहीं है। माने यूरोपियन यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो ब्रुसेल्स में है। अब इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, Which of the following statements accurately distinguishes between majoritism and power sharing. इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो है ना एकदम एक्यूरेटली अंतर बताता है मेजोरिटिज्म और पावर शेयरिंग में। ये बोलता है Majoritism emphasizes the dominance of the majority community while power sharing emphasizes the sharing of power among different groups. बिल्कुल यही है कि जो मेजोरिटिज्म होता है उसमें एक ही कम्युनिटी का जिसका पॉपुलेशन ज़्यादा होता है उसी का प्रभुत्व या डोमिनेंस होता है, जबकि पावर शेयरिंग में बाकी जो ग्रुप्स हैं उन सब के बीच में जो पावर है वो शेयर होता है। तो इसका ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसका भी देखिए, Majoritism emphasizes the need for consensus building while power sharing emphasizes the exclusion of minority group. तो देखिए इसमें क्या बोलता है कि मेजोरिटिज्म में जो कंसेंसस बिल्डिंग है उसको ध्यान में रखा जाता है, ये तो इनकरेक्ट है, है ना। मेजोरिटिज्म में क्या होता है कि जो मेजोरिटी कम्युनिटी है उसी का चलता है, और पावर शेयरिंग में बोलता है कि इसमें माइनॉरिटी ग्रुप को अलग रखा जाता है। तो ऐसा तो पावर शेयरिंग में नहीं होता, उसमें मेजोरिटी माइनॉरिटी वाला कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, सबके साथ बराबर पावर को शेयर किया जाता है। तो इसका बी जो है ना इनकरेक्ट होगा। सी देखिए, Majoritism emphasizes the importance of accommodating minority interest while power sharing emphasizes the need for majority rule. ये भी सेम चीज़ दिया हुआ है, ये भी इनकरेक्ट है। और इसका डी देखिए, Majoritism emphasizes the need for peaceful resolution of conflicts while power sharing emphasizes the use of force to impose the majority's will. तो देखिए मेजोरिटिज्म में ना जो मेजॉरिटी का इच्छा है, विल है, उसको फोर्स के द्वारा इम्पोज किया जाता है, जबकि पावर शेयरिंग में पीसफुल रिजॉल्यूशन, शांतिपूर्ण हल निकाला जाता है सारे जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, विवाद हैं उनका। तो इसका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट होगा। इसके बाद देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि एसर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है, इसको पढ़ते हैं। इसमें एसर्शन ये दिया हुआ है, Democracies are based on political equality, कि जो लोकतंत्र होता है, डेमोक्रेसी होता है, उसमें राजनीतिक समानता होता है। बिल्कुल सही है, कोई किसी भी कलर का हो, कास्ट का हो, रेस का हो, रिलीजन का हो, किसी भी क्षेत्र में पैदा हुआ हो, अगर वहाँ पे डेमोक्रेसी है तो सभी के वोट एक बराबर होते हैं, जैसे कि इंडिया में है।
इसमें पॉलिटिकल इक्वलिटी जो है ना वो मस्ट है। अब रीजन बोलता है कि all eligibles have equal say in electing representatives, बिल्कुल सही है। जैसे भारत में सबको एक ही वोट देने का अधिकार है और सारे वोट का जो वैल्यू है ना वो सेम है, इसी को यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसमें असर्शन ए भी ट्रू है और रीजन आर जो है ना इसको करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion A. Question number 8 है, Rahul has a sack of cotton but he is in need of wheat and Anuj has a sack of wheat and is in need of cotton. Under this situation both will be able to exchange their goods. तो देखिए राहुल के पास कॉटन का एक बोरा है, रुई का एक बोरा है, लेकिन उसको गेहूं चाहिए, और अनुज के पास गेहूं का बोरा है और उसको कॉटन माने रुई चाहिए। तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि दोनों अपने अपने पास जो सामान है उसको अदला बदली कर लेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे। इसके बाद देखिए बोलता है in case of absence of such coincidence of wants they may not exchange their goods. अगर इस प्रकार से एक दूसरे की सामान की ज़रूरत नहीं होगी तो क्या होगा कि वो सामान का अदला बदली नहीं कर पाएंगे, एक्सचेंज ऑफ गुड्स नहीं होगा। Which one of the following would be the best option that describes the mutual exchange of goods and eliminate the exchange of goods. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है ना वो सबसे अच्छा से बताता है म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ गुड्स को, और कौन सा ऐसा तरीका है जिसके द्वारा एक्सचेंज ऑफ गुड्स को हम ख़त्म कर सकते हैं। तो देखिए एक्सचेंज ऑफ गुड्स को ख़त्म करने के लिए जो सबसे बेस्ट मेथड हम लोग यूज करते हैं वो है मनी, पैसे का। और दूसरा, अगर हम म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ गुड्स कर रहे हैं तो उसके लिए आवश्यक है कि डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स हो। तो इसमें ऑप्शन ए देखिए बोलता है कि double coincident of want exchanging commodity for commodity. तो देखिए एक्सचेंजिंग कमोडिटी फॉर कमोडिटी में हम एक्सचेंज ऑफ गुड्स को एलिमिनेट नहीं कर सकते, इसका ऑप्शन इनकरेक्ट होगा। बी देखिए double coincident of want credit on commodity, और सी देखिए double coincidence of want loan on commodity. तो देखिए क्रेडिट और लोन में एक छोटा सा अंतर होता है कि लोन को एक मुश्त दिया जाता है और क्रेडिट को बैंक जो है ना वो किस्तों में देते हैं, जब जब ज़रूरत होता है बार बार को तब तब उसको पैसा जो है क्रेडिट जो है मिल जाता है। इसका बी और सी भी जो है ना इनकरेक्ट होगा, क्योंकि क्रेडिट ऑन कमोडिटी और लोन ऑन कमोडिटी के द्वारा हम जो एक्सचेंज ऑफ गुड्स है ना उसको ख़त्म नहीं कर सकते। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट और जो एक्सचेंज ऑफ गुड्स है उसको मनी के द्वारा हम लोग एलिमिनेट कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर नाइन है। You are a citizen of a country that has a democratic form of government. You want to ensure that the system of power sharing in your country is effective and that no one branch of government has absolute power. तो देखिए आप जो है ना एक नागरिक हैं, सिटीजन हैं एक ऐसे देश का जिसमें डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जैसे कि भारत में है। इसके लिए आप इंश्योर करना चाहते हैं कि जो पावर शेयरिंग का सिस्टम है आपके कंट्री में वो इफेक्टिव हो और गवर्नमेंट का कोई भी ब्रांच जो है ना वो एब्सोल्यूट पावर में ना रहे, जो पावर है वो सभी ब्रांचेज के बीच में इक्वली शेयर हो। अब इसमें क्वेश्चन देखिए, which of the following measures would best meet this goal. तो कौन सा नीचे में जो मेजर्स दिए हुए हैं वो सबसे अच्छे से इस गोल को पूरा करेंगे। ये बोलता है कि all power is concentrated in the hands of the legislature only. देखिए लेजिस्लेचर का मतलब होता है कि जो एम पी एम एल ए लोग होते हैं, माने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मेंबर ऑफ विधानसभा, और जो विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा है, इन सबको लेजिस्लेचर बोलते हैं। तो अगर सारा पावर इन्हीं के में कंसंट्रेट हो जाएगा तो पावर शेयरिंग नहीं होगा, इसीलिए ऑप्शन ए इसका इनकरेक्ट होगा। बी देखिए, power is divided between the central government and the states or provinces with each level having its own sphere of influence. तो देखिए जो पावर है ना, अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट यानी प्रोविंसेस के बीच में डिवाइड होता है और सबका अपना प्रभाव अपने क्षेत्र में होगा, तब भी ये पावर शेयरिंग के गोल को पूरा नहीं करेगा। तो इसका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। अब इसका सी देखिए, power is separated among the legislative, executive and judicial branches with each branch having its own responsibilities and powers. बिल्कुल यही पावर शेयरिंग है। देखिए पावर शेयरिंग में क्या होता है कि गवर्नमेंट के जो तीनों ब्रांच जिसमें लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी शामिल होते हैं, उनके बीच में इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी और पावर जो है ना वो शेयर होता है, इसी को पावर शेयरिंग बोलते हैं। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब बी को देखिए कि power is shared among different levels of government such as the national, regional and local governments with each level having some degree of autonomy. तो देखिए ये भी जो है ना पावर शेयरिंग के डिफिनेशन में नहीं आता कि पावर जो है गवर्नमेंट के अलग अलग लेवल पे शेयर हो, नेशनल लेवल पे, रीजनल लेवल पे और लोकल लेवल पे, और सबको कुछ ऑटोनॉमी या स्वायत्तता मिले। तो इसका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट होगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर टेन देखिए। सबसे पहले इस पिक्चर को अच्छे से देखिए आप लोग, ये पिक्चर कहाँ का है? तो ये पिक्चर जो है ना वो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट जर्मनी का है। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और इसमें ऑप्शन बी, सी और डी, ये रीचस्टैग ड्यूमा और the house of parliament, ये तीनों ऑप्शन जो है ना इसके इनकरेक्ट हैं। तो आपको क्या करना है, जितने भी आपके पिक्चर है ना वो कौन से पिक्चर हैं, उसके पीछे का हिस्ट्री क्या है, उसको अच्छे से एनसीईआरटी बुक से देख के याद कर लेना है। इनसे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आएगा। देखिए हम लोग फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट से रिलेटेड जो हिस्ट्री है ना उसको जान लेते हैं। ये जो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट था वो पूरे के पूरे जर्मनी में पहला डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड पार्लियामेंट था। इसका इलेक्शन हुआ था मई फर्स्ट 1848 को। ये जो पार्लियामेंट है वो मिडिल क्लास जो प्रोफेशनल्स थे, मर्चेंट्स थे और जो वेल्दी क्राफ्ट्समैन थे, अलग-अलग जो रीजन्स थे जर्मनी के, उनसे मिलकर बना हुआ था। अब इसमें जो ऑप्शनल क्वेश्चन है वो विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए है। इसको पढ़ते हैं और समझते हैं कि which of the following does the symbol crown of oak leaves stand for. जो क्राउन ऑफ ओक लीव्स है वो किस चीज़ का सिंबल है? ए है फ्रीडम का, बी है show readiness to fight, C है विलिंगनेस टू मेक पीस और डी है हीरोइज्म का। तो देखिए क्राउन ऑफ ओक लीव्स ये जो है ना हीरोइज्म का सिंबल है। इसका ऑप्शन डी हीरोइज्म बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और इससे रिलेटेड जो नॉलेज है ना उसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। In visual representations Germania wears a crown of oak leaves as the German oak stands for heroism. की विजुअल रिप्रेजेंटेशन में जो जर्मनिया है वो क्राउन ऑफ ओक लीव्स को पहनती है, ओक लीव्स का एक जो मुकुट है उसको पहनती है। इसमें जो जर्मन ओक है ना वो हीरोइज्म का प्रतीक है, इसीलिए इसका आंसर हमने क्या चुना, हीरोइज्म चुना। अब इसमें क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, evaluate the impacts of opening foreign trade on the global economy by identifying the appropriate statements among the following options. तो देखिए फॉरेन ट्रेड को ओपन करने से ग्लोबल इकोनॉमी में क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके लिए हम लोग ये जो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं उसमें से बेस्ट ऑप्शन को हमको चुनना है। इसमें बोलता है first, the choice of goods in the markets increase. कि देखिए जब फॉरेन ट्रेड होगा ना तो क्या होगा, किसी भी मार्केट में जो कंज्यूमर है उसके लिए जो गुड्स का चॉइस जो है ना वो बढ़ जाएगा। इसको ऐसा समझिए कि इंडियन मार्केट में जो फॉरेन कंपनियां हैं वो कार बेच रही हैं, तो कई प्रकार के कार जो है ना इंडियन कंज्यूमर के लिए आज अवेलेबल है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेकेंड देखिए, producers from two countries closely compete against each other despite the distance between their locations. ये भी बिल्कुल सही है कि जैसे भारत में टोयोटा है और बाकी जो कंपनियां हैं वो जो इंडियन कार मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके साथ कम्पीट कर रही हैं, चाहे उनके जियोग्राफिकल लोकेशंस बिल्कुल अलग-अलग हैं। तो सेकंड भी इसका बिल्कुल करेक्ट है। ये अगर फॉरेन ट्रेड को ओपन किया जाए तो ऐसा होता है। सी देखिए, थर्ड देखिए इसका कि foreign trade thus results in connecting the markets और integration of markets in different countries.
तो जो फॉरेन ट्रेड है उसके कारण जो रिजल्ट है ये होता है कि जो मार्केट्स हैं वो एक हो जाते हैं अलग-अलग देशों के, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। फोर्थ देखिए, the quality of the product is always good. लेकिन देखिए जो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट है ना वो हमेशा अच्छा हो फॉरेन ट्रेड से, ये गारंटीड नहीं है। जैसे इंडिया में जो चीप चाइनीज प्रोडक्ट हैं वो आते हैं जिनका क्वालिटी जो है ना अच्छा नहीं होता, तो इसका फोर्थ ऑप्शन जो है ना इनकरेक्ट हो जाएगा। अब देखिए इसमें फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड है ना ये सही है वाला कौन सा ऑप्शन है, तो इसका ऑप्शन बी देखिए, statements first, second and third are appropriate, तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखिए, choose the correct option to complete the statement. इसमें स्टेटमेंट को कंप्लीट करने के लिए जो सही ऑप्शन है उसको हमको चुनना है। If a government provides its citizens a right and means to examine the process of decision it is. तो मान लीजिए कोई भी गवर्नमेंट जो है ना अपने नागरिकों को अधिकार देता है और कारण बताता है एग्जामिन करने का कि जो जो डिसीजन वो ले रहा है उसका प्रोसेस क्या है, तो जो गवर्नमेंट है किस टाइप का गवर्नमेंट होगा। ये बोलता है एन अकाउंटेबल गवर्नमेंट, बी बोलता है अ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, और सी बोलता है ए ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट, और डी बोलता है ए स्टेबल गवर्नमेंट। तो देखिए ये जो गवर्नमेंट होगा ना वो एक अकाउंटेबल गवर्नमेंट होगा, क्योंकि वो जो भी डिसीजन ले रहा है ना उसको छुपा नहीं रहा है और उसकी अकाउंटेबिलिटी के लिए वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार है। तो इसका ऑप्शन ए जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एन अकाउंटेबल गवर्नमेंट। अब इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए, arrange the following statements in sequential order based on the events that shaped the non cooperation movement. इसमें जो इवेंट्स हैं ना वो स्टेटमेंट के फॉर्म में हैं, इनको हमको सीक्वेंशियल ऑर्डर में जमाना है जिन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को आकार दिया था। फर्स्ट है General Dyer opened fire at the large crowd gathered in the enclosed ground of Jallianwala Bagh. इसमें पहला जो स्टेटमेंट है उसमें बोल रहा है कि जालियांवाला बाग में जब भीड़ इकट्ठा थी तो जनरल डायर ने वहाँ पे फायर ओपन कर दिया था। सेकेंड है forced recruitment carried out by the British government and the economic hardships faced by the people during the first world war. कि पहले वर्ल्ड वार में लोगों को जो आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो उस समय फोर्स्ड रिक्रूटमेंट शुरू किया था। थर्ड है the defeat of the Ottoman emperor of Turkey led to the formation of the Khilafat movement. ये जब जो ओटोमन एम्परर थे टर्की में वो हार गए थे तो उस समय भारत में खिलाफत मूवमेंट का शुरुआत हुआ था। फोर्थ है Gandhi ji launched a nation wide satyagraha against the Rowlatt Act. कि गांधी जी ने रोलेट एक्ट के विरुद्ध में पूरे भारत में एक सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया था। ठीक है, तो देखिए चारों के चारों जो है ना हिस्टोरिकल इवेंट हैं, इनसे रिलेटेड जो डेट्स हैं ना वो हमको अच्छे से याद होना चाहिए। और सारे के सारे जो हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं आपके बुक में उसके डेट्स को आपको याद करना होगा, क्योंकि इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आता है। तो इसमें देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था 1913 से 1918 के बीच में। फिर उसके बाद जालियांवाला बाग जो था ये घटना हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, और खिलाफत मूवमेंट हुआ था 1919 से 1924 तक, और रोलेट एक्ट पास हुआ था जनवरी 1921 को। ठीक है, ये चारों डेट जो है ना अगर हमको याद हैं तभी हम अच्छे से इसको सीक्वेंशियल ऑर्डर में जमा सकते हैं। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा। इसका ऑप्शन होगा option B second, first, fourth and third, क्योंकि सबसे पहले हम जान चुके हैं कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वार है वो हुआ था फर्स्ट में, उसके बाद जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ था सेकंड में, ठीक है, उसके बाद इसमें जो गांधी जी हैं उन्होंने नेशन वाइड सत्याग्रह को लॉन्च किया था रोलेट एक्ट के विरुद्ध में, ये थर्ड नंबर में आएगा। और लास्ट में हुआ था ये जो खिलाफत मूवमेंट है वो तो फोर्थ में आ जाएगा, इसीलिए इसका ऑप्शन बी होगा second, first, fourth and third. इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 14 है, if there is a disruption by transporters and lorries refuse to transport vegetables, milk etcetera from rural areas to urban areas, food will become scarce in urban areas, whereas farmers will be unable to sell their products. तो देखिए इसमें एक बाधा के बारे में, डिसरप्शन के बारे में बताया जा रहा है कि जो ट्रांसपोर्टर्स हैं और लॉरीज हैं उन्होंने मना कर दिया है जो वेजिटेबल्स है, मिल्क है, इन सब को ट्रांसपोर्ट करने के लिए गांव से शहरों के बीच में, जिसके कारण जो फार्मर्स हैं ना वो अपने प्रोड्यूस को बेच नहीं पा रहे हैं। तो इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि which of the following sectors will be affected due to this situation stated above. इनमें से कौन-कौन से जो सेक्टर हैं ना वो अफेक्ट होंगे इस सिचुएशन में। तो देखिए इस सिचुएशन में जो फार्मर हैं वो अपने प्रोडक्ट्स को बेच नहीं पा रहे हैं, तो फार्मर जो प्रोडक्ट पैदा करते हैं वो प्राइमरी सेक्टर में आता है, तो प्राइमरी सेक्टर इससे अफेक्ट होगा। जो ट्रांसपोर्ट नहीं हो पा रहा है वो सेकेंडरी सेक्टर में आता है, तो उससे सेकेंडरी सेक्टर में अफेक्ट होगा। और जो व्यापारी बेच नहीं पा रहे हैं वो भी सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं, तो सेकेंडरी सेक्टर उससे अफेक्ट होगा। और जो बैंकिंग और बाकी जो फैसिलिटीज़ हैं, जो टर्सरी सेक्टर के सर्विसेज हैं जो इससे रिलेटेड हैं, वो चूँकि अब काम नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे टर्सरी सेक्टर भी अफेक्ट होगा। इस कारण से क्या है, इसमें टर्सरी, प्राइमरी और सेकेंडरी सारे के सारे सेक्टर जो है ना अफेक्ट होंगे। आपको ध्यान में रखना है कि एक सेक्टर दूसरे से इंटरलिंक्ड होता है, और ऐसा नहीं सोचना है कि किसान नहीं बेच पा रहा है, इससे केवल प्राइमरी सेक्टर ही अफेक्ट होगा। इसी कारण से इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा, टर्सरी, प्राइमरी एंड सेकेंडरी।
इसके बाद देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर 15, इसमें दो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। क्वेश्चन बोलता है कि consider the statements given below and choose the correct answer. Statement 1 है western printing techniques and mechanical press were imported in the late nineteen century as western powers established their outpost in China. तो देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट में क्या बोल रहा है कि जब वेस्टर्न पावर ने चाइना में आउटपोस्ट को इस्टेब्लिश किया था तो जो वेस्टर्न प्रिंटिंग टेक्निक्स हैं और मैकेनिकल प्रेस हैं वो नाइनटीन सेंचुरी में चाइना में इंपोर्ट हुए थे। अब इसका स्टेटमेंट सेकेंड देखिए, Beijing became the hub of the new print culture catering to western style schools. इस कारण से बीजिंग जो है ना वो नए प्रिंट कल्चर का हब बन गया था और उसने जो वेस्टर्न स्टाइल स्कूल्स है प्रिंटिंग का उसको केटर करना शुरू किया था। तो चलिए इससे रिलेटेड जो हिस्ट्री है ना उसको हम लोग अच्छे से समझते हैं, फिर इसके ऑप्शंस को देखेंगे। तो देखिए जो वेस्टर्न प्रिंटिंग टेक्निक्स और मैकेनिकल प्रेसेस हैं वो इंपोर्ट तो हुए थे, एकदम सही है ये वाला स्टेटमेंट, चाइना में वेस्टर्न पावर्स के द्वारा नाइनटीन सेंचुरी में उसके आखिर में। लेकिन जो यहाँ पे बीजिंग बोल रहा है ना, बीजिंग के बजाय जो शंघाई था वो नए प्रिंट कल्चर का हब था और उसी ने जो प्रिंटिंग का वेस्टर्न स्टाइल स्कूल्स है उसको केटर करना शुरू कर दिया था। अब जब वहाँ पे प्रिंटिंग है वो हैंड प्रिंटिंग से ग्रेजुअली धीरे धीरे मैकेनिकल प्रिंटिंग की तरफ शिफ्ट हो रहा था। अब देखते हैं इसका कौन सा ऑप्शन जो है ना सही होगा। इसमें फर्स्ट ऑप्शन में बोलता है कि statement first is correct and second is incorrect, बिल्कुल यही सही है। इसमें जो स्टेटमेंट फर्स्ट है ना वो सही है और स्टेटमेंट जो सेकंड है, हम जान चुके हैं कि बीजिंग की जगह शंघाई जो था ना वो प्रिंट कल्चर का हब बन गया था, तो यहाँ पे बीजिंग दिया हुआ है, इसीलिए इसका स्टेटमेंट सेकंड जो है ना वो गलत है, इसीलिए 15 का ऑप्शन ए जो है ना बिल्कुल करेक्ट होगा। इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, M gave his friend clues about a type of soil that suits for growing cotton. Which of the following clues provided by M would be most useful in identifying the ideal type of soil. तो देखिए इसमें उस सॉइल के बारे में पूछा जा रहा है जो कॉटन को ग्रो करने के लिए एकदम सूटेड होता है। इसमें एम जो है ना उसके लिए क्लूज दे रहा है जो कि यहाँ पे स्टेटमेंट्स के फॉर्म में है। तो हमको ये जो क्लूज हैं उनके द्वारा बताना है कि सबसे यूजफुल जो सॉइल होगा कॉटन उगाने के लिए वो क्या होगा। इसमें फर्स्ट है कि it is well known for its capacity to hold moistures. Second है it turns yellow when it is hydrated. Third है it is rich in kankar and bangar nodules. और फोर्थ है It is a well drained loamy soil. ठीक है, तो चार के चार इसमें क्लूज दिए हुए हैं। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि कॉटन उगाने के लिए सबसे अच्छा टाइप का सॉइल कौन सा होता है और उसमें क्या-क्या क्वालिटीज होते हैं। Cotton needs high moisture retention. देखिए कॉटन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चर चाहिए, तो ब्लैक सॉइल जो है ना वो कॉटन उगाने के लिए सबसे आदर्श होता है, आइडियल होता है, क्योंकि ये क्लेली नेचर का होता है और इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट्स प्रेजेंट होता है। इसी कारण से ब्लैक सॉइल को कॉटन सॉइल के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन में ही इसको दिया हुआ है कि ये जो सॉइल है ना अपने मॉइस्चर को होल्ड करने की कैपेसिटी के कारण अच्छे से जाना जाता है, तो इसका क्लू वन ही इसका करेक्ट आंसर होगा। और बाकी जो ऑप्शन है कि येलो हो जाता है जब हाइड्रेट होता है, तो ये भी कॉटन उगाने के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। न ही कॉटन उगाने वाले सॉइल को कंकर और बांगर नोड्यूल्स में रिच होना चाहिए और न ही ये वेल ड्रेन लोमी सॉइल होना चाहिए, इसीलिए इसका ऑप्शन है करेक्ट होगा क्लू फर्स्ट। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, choose the right option to fill in the blank. इसमें एक ब्लैंक दिया हुआ है, उसको फिल करने के लिए राइट ऑप्शन हमको चुनना है। इसको पढ़ते हैं, the emergence of blank is directly connected to the rise of political parties. कि किस चीज़ का जो उद्भव है, इमरजेंस है, उसका सीधा संबंध पॉलिटिकल पार्टी जो हैं, राजनीतिक दल जो हैं, उनके राइज से है। ये बोलता है माइनॉरिटी डेमोक्रेसीज। तो देखिए माइनॉरिटी डेमोक्रेसीज में पॉलिटिकल पार्टीज का कोई खास रोल नहीं होता, तो ऑप्शन ए जो है इनकरेक्ट होगा। बी है डायरेक्ट डेमोक्रेसीज। डायरेक्ट डेमोक्रेसीज में पॉलिटिकल पार्टीज का जरूरत ही नहीं होता, क्योंकि सारे के सारे डिसीजन जो है ना, जो पब्लिक है वो खुद ब खुद लेती है। सी देखते हैं रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज। बिल्कुल अगर पॉलिटिकल पार्टीज का सबसे ज़्यादा ज़रूरत है ना तो रिप्रेजेंटेशन के लिए है, इसी कारण से रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज में पॉलिटिकल पार्टीज जो है ना अनिवार्य हैं। क्योंकि क्या होता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन में कंटेस्ट करते हैं, उनके जो कैंडिडेट होते हैं उनको जो पब्लिक है वोट दे के अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाती है, जिससे वो गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं और पूरे के पूरे कंट्री को रन करते हैं। इसीलिए इसका ऑप्शन सी जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज। और डी जो है ना कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसीज, तो कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसीज में भी पॉलिटिकल पार्टीज का जरूरत उतना नहीं रहता, तो इसका डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट होगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, the process of integration between different countries is called as. कि जो प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेशन है अलग अलग देशों के बीच में, उसको क्या कहा जाता है। तो देखिए जो अलग अलग देश आपस में आजकल मिल रहे हैं और सभी देश के बीच में आना जाना और व्यापार बढ़ रहा है, इसको हम ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं। आज वर्ल्ड जो है ना ग्लोबल विलेज में बदल चुका है, तो इसका ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ग्लोबलाइजेशन।
इसमें क्वेश्चन नंबर 19 है, which of the following statements is correct keeping the requirement of formation of government in view. तो देखिए गवर्नमेंट फॉर्मेशन के रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए इसमें जो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं उनमें से कौन से स्टेटमेंट्स जो है ना या कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो बोलता है कि it is possible for independent candidates to form a government. आप ही बताइए, क्या जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट होते हैं, माने बिना कोई पॉलिटिकल पार्टी के जो चुनाव लड़के जीतते हैं, वो गवर्नमेंट बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते। जनरली क्या होता है कि इसके लिए हमको मेजॉरिटी ऑफ कैंडिडेट्स चाहिए और वो मेजॉरिटी जो है ना इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के पास नहीं होता। तो स्टेटमेंट वन जो है ना इनकरेक्ट होगा इसका, इससे आप गवर्नमेंट फॉर्म नहीं कर सकते। स्टेटमेंट सेकेंड देखिए, government formation is exclusively reserve for political parties. तो ये भी नहीं है कि केवल केवल पॉलिटिकल पार्टीज जो है ना वही गवर्नमेंट बनाएंगी, चाहे चुनाव में रिजल्ट कुछ भी हो। तो स्टेटमेंट सेकंड भी इनकरेक्ट है, जो चुनाव में जीतेगा और मेजॉरिटी में होगा वही गवर्नमेंट फॉर्म करता है। अब स्टेटमेंट थर्ड देखिए, the formation of government is limited to only elected political parties. कि जो फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट है वो केवल और केवल जीते हुए पॉलिटिकल पार्टीज के लिए लिमिटेड होता है। ये भी इनकरेक्ट है, है ना। जो पॉलिटिकल पार्टीज भले ही वो जीत जाए लेकिन अगर मेजॉरिटी में नहीं है और उसके पास मेजॉरिटी के लिए जो कैंडिडेट्स चाहिए वो नहीं है तो गवर्नमेंट फॉर्म नहीं कर सकता। इसके बाद स्टेटमेंट फोर देखिए, government can only be formed by political parties that are elected and hold a majority. बिल्कुल सही है, जैसे मैं बता चुका हूँ कि गवर्नमेंट वही पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल पार्टीज बना सकती हैं जो कि चुन के आती हैं और जिनके पास मेजॉरिटी होता है। तो इसमें देखिए ऑप्शन में ये बोलता है कि statement one and second are right, बिल्कुल इनकरेक्ट है। फर्स्ट और सेकंड हम समझ चुके हैं कि इनकरेक्ट हैं। बी देखिए, statement one two and third are right, ये भी इनकरेक्ट है। सी देखिए, स्टेटमेंट थर्ड इज राइट, ये भी इनकरेक्ट है। इसका डी देखिए, only statement four is right, बिल्कुल यही सही है कि जो पार्टी इलेक्टेड होगी और मेजॉरिटी में होगी वही जो है ना गवर्नमेंट बनाएगी। अब इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, there are two statements marked as assertion A and reason R. Assertion reason type का क्वेश्चन है। अब इसमें असर्शन ए में देखिए, ए बोलता है कि India is a country with a multi party system setup, कि भारत एक ऐसा देश है जिसमें मल्टी पार्टी सिस्टम है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे कोई भी पार्टी जो है ना इलेक्शन कंटेस्ट कर सकती है। रीजन आर बता रहा है The multi party system often appears very messy and leads to political instability. ये जो मल्टी पार्टी सिस्टम होता है वो जनरली बहुत गुथा हुआ या मेसी होता है और इससे राजनीतिक अस्थिरता आता है, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी आता है। तो देखिए इसमें एसर्शन जो है ना बिल्कुल सही है और रीजन भी बिल्कुल सही है, लेकिन जो रीजन है ना वो एसर्शन को सही ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। क्योंकि इंडिया को देखिए, इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है लेकिन पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी जो है ना वो नहीं है। आप देखते हैं कि जो बीजेपी है या नरेंद्र मोदी की सरकार है वो पिछले दस सालों से शासन कर रही है, बिल्कुल स्टेबल है, और साथ ही साथ उससे पहले कांग्रेस गवर्नमेंट भी थी तो भी स्टेबल थी, उसने भी दस साल शासन किया था। तो एसर्शन और रीजन दोनों सही हैं, लेकिन रीजन जो है ना एसर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा कि both A and R are true but R is not the correct explanation of A.